नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों देख लीजिए यहाँ पर जो नई outsourcing policy आई है उसमें जो मेरिट लिस्ट बनेगी वो किस बेस पर बनेगी, किस चीज़ के लिए, किस बात के लिए कितने अंक कितने पॉइंट दिए जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम ये बता देते हैं आप लोगों को कि 150 जो टोटल पॉइंट है ये है। तो अब ये 150 कैसे इन्होंने डिवाइड कर रखे हैं ये देख लीजिए। Weightage on the basis of annual family income, तो एनुअल फैमिली इनकम के दोस्तों 40 पॉइंट यहाँ पर मिलेंगे। वो किस लेवल पर कितने मिलेंगे उसके बारे में आगे आप लोगों को बताएंगे। भाई इतनी इनकम है तो इतने पॉइंट मिलेंगे, भाई 1 लाख से ज़्यादा है तो इतने मिलेंगे, 2 लाख से ज़्यादा, इस तरह से वो क्लियर करेंगे आगे, ठीक है। तो आगे भी जो दूसरा पॉइंट है वो देख लीजिए, जो 15 पॉइंट है वो कैसे मिलेंगे। Weightage of age of the candidate, तो एज के हिसाब से भी पॉइंट दिए जाएंगे। ये मैक्सिमम नंबर है, ठीक है, मैक्सिमम 15 नंबर दिए जा सकते हैं एज के हिसाब से। अब किस एज में मैक्सिमम नंबर मिलेंगे वो आगे बताएंगे। आगे देख लीजिए, skill qualification beyond the essential qualification, यानी कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन अगर किसी पोस्ट की मान लीजिए प्लस टू तक, अगर प्लस टू बेस उसकी क्वालिफिकेशन मांग रखी है, प्लस टू के अलावा उसके पास कौन कौन से, अ, जो स्किल सर्टिफिकेट वगैरह है उसमें क्या अलग से कर रखी है, आईटीआई है, कोई डिप्लोमा है, उसके लिए भी पॉइंट इसमें दिए जाएंगे कैंडिडेट को, ठीक है। तो स्किल कैंडिडेट को प्रीफरेंस दी गई है एक तरह से ये कह सकते हैं। इसके बाद weightage, weightage of social economic criteria, तो सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया के 5 अंक मिलेंगे, वो कैसे मिलेंगे वो भी आप लोगों को बताएंगे। इसके बाद weightage of common eligibility test, यानी कि सीईटी में अगर आप लोग अच्छा स्कोर करते हैं, जैसे, अ, जो क्वालिफाइंग मार्क जो डिसाइड कर रखे है सरकार ने, जैसे जनरल के कैंडिडेट के लिए 50% है और रिजर्व कैटेगरी के लिए फिर 45% है, इस तरह से उसके आधार पर दोस्तों यहाँ पर उसमें 10 पॉइंट दिए जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर बताया गया है weightage of residence of same district, यानी कि होम डिस्ट्रिक्ट अगर कोई मान लीजिए वहाँ पर पोस्ट निकली हुई है और उसी डिस्ट्रिक्ट का कैंडिडेट है, अप्लाई कर रखा है उसने उसी पोस्ट के लिए, तो उसको 10 अंक अलग से मिलेंगे ताकि उसको उसी डिस्ट्रिक्ट में प्रीफरेंस मिल सके, उसी डिस्ट्रिक्ट में उसको काम मिल सके, उसके लिए उसको 10 पॉइंट मिलेंगे, ठीक है। हर डिस्ट्रिक्ट में ये लागू होगा। इसके बाद यहाँ पर जो सातवां जो पॉइंट इन्होंने दिया है यहाँ पर बता रखा है वेटेज ऑफ बेनिफिशरी, ये है मुख्यमंत्री अंत्योदय योजना, ठीक है। तो मुख्यमंत्री अंत्योदय योजना दोस्तों उसके लिए 50 पॉइंट मिलेंगे सीधा। मुख्यमंत्री अंत-, जो अंत्योदय योजना है उसमें दोस्तों वो कैंडिडेट आते हैं जो वास्तव में बिल्कुल गरीबी रेखा के करीब जी, जी रहे हैं, यानी कि ये मान लीजिए 1,70,000 के आसपास अभी जो अंत्योदय मिलने लग रहे थे 1 लाख 1.5 लाख तक, इस तरह के जो कैंडिडेट हैं जिनकी इनकम उसको इसमें शामिल किया जाता है मोस्टली, ठीक है। इसके बाद आइए इसको थोड़ा सा विस्तार से जान लेते हैं, विस्तार से किस तरह से किस चीज़ के जो है नंबर दिए जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बात करें तो ये तो वही है भाई 150 नंबर जो मिलेंगे इसमें। एनुअल फैमिली इनकम में कितने किसको नंबर मिलेंगे, मान लीजिए 1,80,000 तक किसी की अगर इनकम है एनुअल तो उसको 40 पॉइंट मिलेंगे। एक लाख अस्सी से 2.5 लाख तक है तो 30 पॉइंट, 2.5 लाख से यहाँ पर चा-, 4 लाख है तो यहाँ पर 20 पॉइंट, और 4 लाख से 6 लाख है तो दस पॉइंट इसको दिए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आगे इसमें जो है बताया गया है, ये देख लेते हैं family for purpose of annual family income, ये तो इसके से रिलेटेड है। इसके बाद ये देख लीजिए, ये है एज से रिलेटेड, ठीक है। एज में अगर बात करें तो यहाँ पर अठारह से चौबीस साल का जो कैंडिडेट है उसको पाँच अंक दिए जाएंगे, चौबीस से तीस का है तो दस, तीस से छत्तीस है तो पंद्रह और छत्तीस से बयालीस है तो दस, बयालीस से ऊपर को कोई अंक यहाँ पर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद स्किल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया, एसेंशियल क्वालिफिकेशन के अलावा अगर आप लोगों के पास जैसे एन एस क्यू एफ का जो सर्टिफिकेट होता है या फिर एन सी वी टी या एस सी वी टी, इस तरह के कोई आई टी आई है, S C S V S U university, मतलब एस सी एस सी का कोई सर्टिफिकेट, ऐसा कोई स्पेशल अलग से क्वालिफिकेशन आपके पास स्किल है कोई, उसके लिए इसमें बीस पॉइंट दिए जाएंगे। सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर पाँच अंक दिए जाएंगे, जैसे किस किस के लिए, जैसे विडो है, जैसे फर्स्ट और सेकंड जो चाइल्ड है अगर उनका फादर बयालीस साल से पहले जैसे गुजर गया हो, या फिर पंद्रह साल की उम्र बच्चे की है तो उसका फादर पंद्रह साल से पहले ही, यानी कि पंद्रह साल का होने से पहले उसका फादर गुजर गया हो, इस तरह की जो चीज़ें इसमें कंडीशन लगाई गई है उसको पाँच अंक मिलेंगे। इसके बाद आगे बात करें तो सीईटी के बारे में, यहाँ पर सीईटी के मैक्सिमम ये इन्होंने दस जो पॉइंट दिए हैं, अगर सीईटी से रिलेटेड आपने कोई उसका टेस्ट दिया है उसमें कोई क्वालिफाई मार्क्स ले रखे हैं तो। इसके बाद यहाँ पर ईजी ऑफ डिप्लॉयमेंट के दस नंबर, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, अगर होम डिस्ट्रिक्ट में आता है, मान लीजिए कोई रोहतक का, सोनीपत का है या फिर महेंद्रगढ़ का है, तो महेंद्रगढ़ के कैंडिडेट को वहाँ पर प्रेफरेंस दी जाएगी, उसको दस नंबर वहाँ पर, अगर महेंद्रगढ़ की ही कोई वैकेंसी है, सोनीपत की, रोहतक की कोई वैकेंसी है, तो इस तरह से, ठीक है, उसको दस पॉइंट मिलेंगे। और सबसे ज़्यादा जो पॉइंट दिए जा रहे हैं वो है मुख्यमंत्री अंत्योदय योजना। अगर उसका फार्म इसके तहत, यानी कि उसका नाम आता है मुख्यमंत्री अंत्योदय योजना में, सरकार के पास इनका रिकॉर्ड है सारा का सारा, ठीक है, वो चेक किया जाएगा, तो पचास पॉइंट उसको सीधे तौर पर दिए जाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर जो है वन फिफ्टी जो है स्कोर में से इनको टोटल जो भी मेरिट बनेगी उसके हिसाब से उनको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। बाकी ये जो कटिंग है आज के न्यूज़पेपर से आई ली गई है, हरियाणा जो कौशल रोजगार निगम से संबंधित अस्थायी कर्मचारी नियुक्ति की पॉलिसी जो आई है, ठीक है, इसमें भी काफ़ी विस्तार से बता रखे हैं। इस पॉलिसी के बारे में हमने आप लोगों को फरवरी दो हज़ार बाईस में बता दिया था, नाइन्टी परसेंट बातें बिल्कुल सेम है जो हमने आप लोगों को बताई थी। बाकी जो दस परसेंट थोड़ी बहुत नई इसमें जोड़ रखी है उसको हम आप लोगों के साथ के साथ बता रहे हैं। telegram chanal से आप लोग इनको ले लेना या फिर सी एस हरियाणा की वेबसाइट पर आप इसको ले सकते हैं। तो मेरे ख्याल से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिर से फिर से अगर कोई आप लोगों को ये लगता है कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगली वीडियो में आप लोगों के कमेंट्स जरूर लेंगे। तो ये थी सारी की सारी आज के दोस्तों जो सी एस हरियाणा की वेबसाइट पर जो लेटर आया है outsourcing policy से संबंधित, उससे जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड, कौशल रोजगार निगम से संबंधित या kache karmchari जुड़ी खबरें समय पर पाना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.